राधे राधे, जय श्री कृष्णा। फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है kanha Poonam creation channel पर। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। नवरात्रि के 9 दिनों में माँ के 9 रूपों की पूजा अर्चना की जाती है। नवरात्रि का तीसरा दिन है और नवरात्रि के तीसरे दिन माँ के तृतीय रूप माता चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाती है। माता चंद्रघंटा के मस्तक पर घंटे के आकार का अर्ध चंद्र बना हुआ है और जिस वजह से भक्त माँ को चंद्रघंटा कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि माँ ने अपने भक्तों के दुखों को दूर करने के लिए हाथों में त्रिशूल, तलवार और गदा रखा हुआ है। अगर शास्त्रों की बात माने तो माता चंद्रघंटा को राक्षसों का वध करने वाला कहा गया है। माता चंद्रघंटा की पूजा विधि किस प्रकार हमें करनी चाहिए, चलिए बढ़ते हैं उस तरफ। नवरात्रि के तीसरे दिन विधि विधान से माँ दुर्गा के तीसरे रूप माता चंद्रघंटा की पूजा अर्चना हमें करनी चाहिए। माँ की पूजा अर्चना ओम देवी चंद्रघंटाय नमः का जाप करके की जाती है। माता चंद्रघंटा को सिंदूर, अक्षत, गंध, धूप, पुष्प आदि सब अर्पित करें। आप माँ को दूध से बनी हुई मिठाई का भोग लगा सकते हैं। इसके साथ ही आप मौसम के अनुसार जो भी फल आपके पास उपलब्ध है वो भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। और उसके बाद आप दुर्गा चालीसा का पाठ करना ना भूलें। माता के 9 रूपों में 9 दिनों तक हमें दुर्गा चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए और साथ ही दुर्गा आरती भी हमें करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना विधि विधान से कर लेंगे। साथ ही अगर आप ladddugopal जी को घर में विराजित करे हुए हैं, उनकी सेवा भोग आपने ली हुई है, तो आप बाल गोपाल जी को पहले ही स्नान करवा के और अच्छे से वस्त्र पहना के उनको पूजा के लिए विराजित कीजिए। हाँ, जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया कि बाल गोपाल जी को आप अलग से विराजित कीजिए और अलग से उनके लिए धूप दीप जलाइए और माता रानी के लिए हमें अलग से धूप दीप जलानी होगी। अब बात करते हैं कि नवरात्रि के तीसरे दिन माता चंद्रघंटा का सबसे प्रिय रंग क्या है। माँ चंद्रघंटा की पूजा अर्चना करते समय हमें उन्हें सुनहरे या फिर ग्रे कलर के या सिल्वर कलर के इस तरह के वस्त्र पहनाना अत्यंत शुभ माना जाता है। आप स्वयं भी इन रंग के वस्त्रों को धारण कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि बाल गोपाल जी को भी हमें यही रंग की पोशाक पहनानी चाहिए या नहीं। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि पूजा अर्चना के लिए और शुभ कार्यों के लिए पीला रंग, हरा रंग और लाल रंग को सबसे अधिक प्रधानता मिलती है। तो अगर आपके पास ये रंग उपलब्ध नहीं है जो कि हमने वीडियो में बताई है, ग्रे कलर है, अ, सिल्वर कलर है और सुनहरा, इस तरह के अगर आपके पास कलर की पोशाक नहीं है बाल गोपाल जी के लिए, तो आप अन्य कलर जैसे कि पीला, लाल और हरा, इनमें से भी कोई पोशाक आप बाल गोपाल जी को पहना सकते हैं।
आप स्वयं भी इन्हीं रंग के वस्त्र पहन सकते हैं। बस हमें एक बात का ध्यान अवश्य रखना है कि हमें नवरात्रों के दिनों में काले रंग के वस्त्र नहीं धारण करने हैं। अब बात करते हैं कि माता chanderghanta की पूजा का क्या महत्व है। माँ chanderghanta की कृपा से ऐश्वर्य समृद्धि के साथ साथ घर में सुखी दाम्पत्य के जीवन की भी प्राप्ति होती है। वैवाहिक जीवन में आ रही सभी बाधाएं दूर होती है। इसके साथ ही माँ chanderghanta की कृपा से हमारे जो भी कार्य रुके हुए हैं वो सब सफलतापूर्वक पूर्ण होते हैं। अब बात करते हैं कि माँ chanderghanta को सबसे अधिक प्रिय फूल कौन सा है। शास्त्रों के अनुसार माना जाए तो माँ chanderghanta को सफेद कमल और पीले गुलाब की माला अर्पित करने से आपकी सभी इच्छाएं पूर्ण होती है। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं माँ chanderghanta को भोग हमें क्या लगाना चाहिए। माँ chanderghanta को आप भोग में केसर युक्त खीर, दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई अर्पित कर सकते हैं। इसके अलावा पंचामृत, मेवा, चीनी ये भी माता रानी को अर्पित कर सकते हैं। अब सुनते हैं माँ chanderghanta की कथा। शास्त्रों के अनुसार माँ दुर्गा का पहला रूप माँ शैलपुत्री और दूसरा रूप ब्रह्मचारिणी, जो भगवान शंकर को प्राप्त करने के लिए माना जाता है। जब माँ ब्रह्मचारिणी भगवान शंकर को पति के रूप में प्राप्त कर लेती है तब वह आदिशक्ति के रूप में प्रकट होती है और chanderghanta बन जाती है। माँ दुर्गा ने माँ chanderghanta का अवतार तब लिया था जब संसार में दैत्यों का आतंक बढ़ने लगा। उसी समय महिषासुर का भयंकर युद्ध देवताओं के साथ चल रहा था। महिषासुर देवराज इंद्र का सिंहासन प्राप्त करने के लिए प्रयत्न कर रहे थे। वह स्वर्गलोक पर राज करने की इच्छा पूरी करने के लिए यह युद्ध कर रहे थे। जब देवताओं को महिषासुर की इच्छा का पता चला तो वे सब परेशान हो गए और भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश के सामने गए। ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने देवताओं की बात सुनकर क्रोध प्रकट किया। क्रोध आने पर उन तीनों के मुख से जो ऊर्जा निकली उस ऊर्जा को एक देवी अवतरित हुई। उस देवी को भगवान शंकर ने अपना त्रिशूल, भगवान विष्णु ने अपना चक्र और इंद्र ने अपना घंटा और सूर्य ने अपना तेज तलवार सिंह प्रदान किए। इसके बाद माँ chanderghanta ने महिषासुर का वध कर देवताओं की रक्षा की। माँ chanderghanta की आराधना करने से व्यक्ति के घर में सुख समृद्धि का वास होता है। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक शेयर जरूर करना। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।